रोताज में शनिवार अलसुभा कुख्यात अपरादी कल्लू खां की गोली मार कर हत्या कर दी गई अपरादियों ने उसे दस गोलिया मारी हैं जिससे उसकी घटनास्तल पर ही मौत हो गई बतादे गटनास्तल शिवसागर थाना चेत्र के कैती गाउं में लोगों की बारी बीड जुट गई लोगों का कहना है कि कल्लू खां इस बार कोनार पंचायत से मुख्यापत पर अपनी पत्नी के साथ चुनाव लड़वा रहा था रोजाना की तरह आज भी वच उनाव प्रचार के लिए बाइक से पत्नी के साथ सुबा करीब छे बजे चेत्र में निकला था और इस दोरान पूर्व से घात लगाये तीन अपरादियों ने उसे मार डाला गट्ना की जोचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच गई और पुलिस के अनुसार हत्या के कारणों का पता लगाया जा रहा है कल्लुखां अपरादिक प्रवत्ती का था और कुछ लोगों से इसकी पूछताच भी की जा रही है हत्यारों की गरफतारी के लिए छापे मारी लगातार चल रही है 2011 में जेल में बंद कल्लुखां पर जेल से ही अपराद के नेटवर्क का संचालन करने का आरूप लगा था जेल में बंद होने के दोरानी चार संगीन मामलों के तार इससे जुड़े होने की बात सामने आई थी तब तत कालीन S.P. मनुमा राज ने उस पर CCA लगाने का प्रस्ताव पटना भेजा था और उनकी अनुशंसा पर ही उस पर CCA लगा था